ये video एक कस्टमर के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है और ये video जो होने वाली है गाइस हीरो की 100 सीसी से लेकर 110 सीसी तक। इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आप इंजन बनवाते हैं तो कितने खर्च में जो है इंजन बन जाता है और इंजन की बेहतर साउंड के लिए बिल्कुल मक्खन मलाई जैसे हम बोलते हैं, मक्खन मलाई जैसे अगर साउंड चाहते हैं, इंजन की जो आवाज़ है बहुत ही बेहतर चाहते हैं तो कितने सारे पार्ट्स आपको बदलवाना चाहिए। जहाँ तक कि बहुत सारे मुझे कमेंट्स आते हैं, बहुत सारे कॉल्स भी आते हैं कि सर मेरे गाड़ी में जो है मात्र दो चार आइटम ऐसे डाला है और दस हज़ार पाँच हज़ार इस तरीके से बिल बनाकर मुझे दे दिया मिस्त्री ने और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कितने पैसे किस बात के लग गए।
तो ये सब
चीज़ें जो है आज पर्दाफाश करने वाला हूँ। जो मैकेनिक जो है कुछ सामान लगाते हैं और पैसे कुछ <laughs> चीज़ों के जोड़ लेते हैं। मतलब मैं चाहूँगा कि उस कस्टमर के लिए आ, कि ये video इस तरह की है गाइज कि आपके जो फालतू के पैसे लगते हैं एक मैकेनिक के पास, इससे कहीं ना कहीं बच जाएगी। और मुझे यकीन है कि ये video जब एक कोई मैकेनिक भी देखेगा, कोई मिस्त्री गैरेज वाला भी देखेगा तो उन्हें भी बुरा नहीं लगेगा जिस तरीके से मैं बताने वाला हूँ। देखिए, अगर आपके पास हीरो की 100 सीसी बाइक है या फिर 110 सीसी बाइक है, दोनों बाइक के बारे में बताऊंगा और फुल इंजन में जो पार्ट्स पुर्जे लगते हैं ये हमने जो है टोटल इस पर्चे में लिख लिया है। तो आप देख सकते हैं कितना चीज़ें जो है हमने इसके अंदर लिखा है और सभी पढ़ के बताने वाला हूँ आप सभी को गाइस, कितना सब कुछ हमने लिखा है, ठीक है, कितना इसमें खर्च पड़ेगा ये सब काम करने का। और इंजन की जो आवाज़ है आपको बस मक्खन मलाई ही तो चाहिए ना, बस उतना ही इतना ही सामान लगाना है और आपको मक्खन मलाई जैसे आवाज़ लाना है। देखिए, फुल इंजन जब बनाते हैं तो हमारी बाइक पहले से वाइट स्मोक दे, देता है या फिर इंजन की जो काफ़ी ज़्यादा साउंड होता है उसको हम कम करने के लिए फुल इंजन बनवाते हैं, या इंजन के अंदर गियर की शिकायत आ गई या फिर क्लच की शिकायत आ गई, बहुत कुछ ऐसे हैं जो ज़्यादातर जो कंप्लेन आती है वो वाइट स्मोक की समस्या। वाइट स्मोक जब भी देती है तभी हम ज़्यादातर जो है इंजन को खुलवाते हैं किसी बड़े मैकेनिक से या फिर छोटे जैसे मैकेनिक हमारे एरिया में मिलती है उस मैकेनिक से हम खुलवाते हैं। देखिए, मैं दो तरीके की जानकारी देना चाहूँगा इस video में जो कस्टमर को दिक्कत ना हो। सबसे पहली बात कि इंजन की जो आवाज़ है, साउंड है, बहुत ही बेहतर है, कोई दिक्कत नहीं है, साउंड में कोई समस्या नहीं है, इंजन की आवाज़ में कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ वाइट स्मोक की समस्या है। वाइट स्मोक की समस्या है तो बस आप दो ही काम करा सकते हैं। दो काम ये होगा, चाहे तो इंजन के सिलेंडर ब्लॉक को आपको बोर कराना होगा या फिर सिलेंडर ब्लॉक किट को नया डलवाना होगा। अगर ये काम कराते हैं तो इंजन से वाइट स्मोक की समस्या जो है दूर हो जाती है। ये पहला जो है मैंने बता दिया डायरेक्ट, इस तरीके से आप समझ सकते हैं वाइट स्मोक की समस्या को दूर कर सकते हैं सिर्फ सिलेंडर ब्लॉक को बदल के। इसके साथ मैं आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ इंजन के साउंड के ऊपर। इंजन बेहतर बनाना चाहते हैं, बिल्कुल न्यू साउंड लाना चाहते हैं तो गाइज इस तरह की जो हमने पर्चा बना के रखा है इतना सामान आपको बदलना होगा।
सबसे पहले इंजन के अंदर जो क्रैंक शाफ्ट लगता है, क्रैंक जो होता है जिससे कि पिस्टन सिलेंडर चलता है, वो क्रैंक मेन चीज़ होता है। क्रैंक चाहे तो आप पूरा नया डलवा दें या फिर क्रैंक को रिपेयरिंग करवा सकते हैं। अगर रिपेयरिंग कराते हैं तो मेरे हिसाब से आठ सौ या फिर नौ सौ तक में आपको हो जाएगा, कनेक्टिंग रॉड वगैरह हर चीज़ लगा के। और इसके साथ ही बेरिंग गाइस, मैं सभी के प्राइस नहीं बताऊंगा, अगर प्राइस बता दिया तो कल मुझे भी दिक्कत है। और जितने भी हमारे साथी जो मैकेनिक भाई हमारी video को देखते हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। मैं इतना चीज़ जानता हूँ, अपना करियर ख़राब करना नहीं चाहता, अपने जो भविष्य से गड़बड़ हो जाएगा। तो इंजन के अंदर जो है क्रैंक को बदलवाना है, क्रैंक की जो कनेक्टिंग रॉड है उसे बदलवाना है, पूरा असेंबली डलवाना है। उसके अंदर जो मेन बेरिंग लगता है गाइज वो आपको डलवाना है। दो बेरिंग जो लगेगा वो बिल्कुल आपको डलवा ही देना है। मिस्त्री से आप कहें कि दोनों बेरिंग बदलवा दें, या फिर मिस्त्री आप मेरी video देख रहे हैं तो ज़रूर ये काम करें इंजन की अच्छे साउंड के लिए। कनेक्टिंग रॉड, मेन बेरिंग और इंजन का जो बेरिंग होता है जैसे कि तिरसठ बासठ जीरो तीन करके होता है और छः डबल जीरो एक करके होता है। आ, दो बेरिंग होता है बासठ जीरो तीन कह के और छः डबल जीरो एक कह के जो है एक बेरिंग होता है, ठीक है। तो वो बेरिंग आप ज़रूर बदलवाएं, तीन बेरिंग इंजन के अंदर का। और timing chain का जो किट होता है वो आप डलवाएं। timing chain किट जब डालते हैं तो इंजन की जो timing chain की फिनिशिंग है बहुत बेहतर तरीके से हो जाती है और उसका लाइफ भी है कुछ ज़्यादा ही आपको मिलेगी। जैसा कि अगर हम चैन स्पॉकेट लगाते हैं तो उनमें अगर अलग अलग स्पॉकेट लगाएंगे, अलग चैन लगाएंगे तो सही फिनिशिंग नहीं मिलती, बराबर तरीके से चैन नहीं चलता है। उसी तरीके से अगर आप timing chain का किट लगाएंगे तो अच्छा फिनिशिंग मिलेगा, बराबर तरीके से चैन चलेगी और चैन की आवाज़ जल्दी से नहीं आएगी, काफ़ी टिकाऊ होगा इससे। और इसके साथ ही टेंशनर पत्ती, जो मैं आपको सभी हो सकता है अगर मुझे मिल जाता है फोटो तो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दिखा दूंगा, ठीक है। टेंशनर पत्ती और पुश रड, पुश रड के द्वारा जो है आ, प्रेशर बनता है, timing chain को टाइट रखने में मदद करता है, ये आपको बदलवा देना है। और कैम शाफ्ट, आपकी बाइक काफ़ी दिनों से अगर वाइट स्मोक दे रही है, धुआं मार रही है और आपने ध्यान नहीं दिया और इंजन से जो है मोबिल कम हो गया, इंजन से ऑयल कम हो गया, जब कम engine oil में अगर आप चला देते हैं तो हेड के ऊपर जो कैम शाफ्ट या फिर रोकर रहता है वो घिस पर जाता है और वो घिस जाता है। जब तक कि उसे आप चेंज नहीं करेंगे तो टाइपिट की जो एडजस्टमेंट है वो सही तरीके से नहीं हो पाती है और इंजन जब फुल बनाकर फिट करेगा और उसे नहीं बदलेगा तो टिक टिक जैसा जो है आवाज़ होता ही रहेगा। तो कैम शाफ्ट और रोकर भी आपको ध्यान देना है, अगर वो ख़राब है, घिसा हुआ है, कटा हुआ है तो आपको दोनों बदलवा देना है। इससे जो है इंजन की साउंड बहुत 99% समझो कि इंजन की साउंड जो है ज़्यादा होती है, इसी की वजह से होती है। अगर इसे बदल देते हैं तो समझो 100% इसकी जो साउंड है ख़त्म हो जाएगी, नॉइज जो है ख़त्म हो जाएगी।
इसके साथ ही गाइज वाल्व, वाल्व जो होता है, वाल्व एक साउंड के ऊपर काम नहीं करता, आवाज़ के ऊपर तो काम नहीं करता, लेकिन प्रेशर तो है, इससे बनता है। वाल्व और वाल्व गाइड, अगर वाल्व गाइड कटा हुआ है तो वाल्व जो है इस तरीके से साइड प्ले हो जाती है और इससे क्या होता है कि वाल्व और गाइड से टकराता है, थोड़ी बहुत इससे भी आवाज़ आती है और सही तरीके से टाइपिट की एडजस्टमेंट नहीं हो पाती और टिक टिक आवाज़ रह जाएगी। इसलिए वाल्व और वाल्व की जो गाइड होती है हेड में, उसे भी आप लोग ज़रूर बदलवाएं अगर ख़राब है तो। सिलेंडर किट डलवाएं या फिर सिलेंडर किट को बोर करवाएं। सिलेंडर को अगर बोर करवाते हैं तो भी वो चलेगा, अगर किट डलवाते हैं तो भी चलेगा। कई बार हमने देखा है क्या शिकायत कि सिलेंडर किट जब डालते हैं तो पिस्टन की आवाज़ जो है वो आ जाती है और कई बार नहीं भी आती है। और सिलेंडर किट पुराना ही है और उसे बोर कराते हैं तो पिस्टन की आवाज़ नहीं आती जल्दी से। लेकिन इसमें क्या शिकायत है कि अगर सही से बोर नहीं हो पाया, अंदर की जो स्लीव है वो अगर अच्छे से बोर नहीं कर सका लेथ वाला, तो उसका पिस्टन रिंग जो है जल्दी से घिस जाता है और वाइट स्मोक की समस्या बन जाती है, या फिर फ़ौरन उसी टाइम से जो है वाइट स्मोक देने लगता है, धुआं मारने लगता है। तो दोनों चुन सकते हैं, दोनों सक्सेस है। ऐसा नहीं कि बोर सक्सेस नहीं है, सिलेंडर ही सक्सेस है। कई बार जो है सिलेंडर भी सक्सेस नहीं होता है, सिलेंडर के ज़रिए से भी गाइस वाइट स्मोक की समस्या बन जाती है। ये डिपेंड करता है मैकेनिक के ऊपर, मैकेनिक किस तरीके से काम करके देगा, उन्हें क्या पसंद आ रहा है, तो उसके हिसाब से भी आप लोग काम करा सकते हैं। बेहतर होगा कि आप सिलेंडर ब्लॉक को भी चुन सकते हैं, उससे क्या होता है कि माइलेज जो है अच्छी मिल, मिलती रहती है और माइलेज जो है आ, कम नहीं होता है। अगर बोर कराते हैं तो कुछ माइलेज कम रहेगा और कुछ दिन बाद चलाने के कुछ किलोमीटर चलाएंगे तभी जो है आपको माइलेज में सुधार मिलेगी धीरे धीरे। वैसे दोनों सक्सेस हैं, लेकिन काम करने का तरीका जो है मैकेनिक का अलग अलग होता है। clutch plate जो पिकअप के ऊपर काम करता है और clutch housing, clutch centre, clutch hub, यहाँ पे भी साउंड मिलती है अगर आवाज़ ख़राब होती है। क्लच हाउसिंग का रबड़ कट जाता है तो क्लच हाउसिंग जो है आवाज़ करने लगता है, गड़गड़ जैसा आवाज़ करता है। तो अगर क्लच हाउसिंग का रबड़ कटा हुआ है तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि क्लच हाउसिंग पूरा आप बदलवा दें। पूरा अगर बदलवा देते हैं तो ये इसकी जो लाइफ है बहुत ज़्यादा है। उसके साथ GPD पेनियन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है मैकेनिक लोग इस पर ध्यान ही नहीं देते हैं। तो जब भी फुल इंजन बनाते हैं क्लच हाउसिंग बदलें या ना बदलें, GPD पेनियन ज़रूर बदलें। अगर क्लच हाउसिंग ख़राब है, रबड़ कटा हुआ है, क्लच हाउसिंग का जो आ, कटोरा देखते हैं सिल्वर वाला, अगर वो कटा हुआ है तो पूरा सेट बदलवा दें या फिर कटोरा भी बदलवा सकते हैं, रिपेयरिंग भी करा सकते हैं, पूरा असेंबली भी डलवा सकते हैं। Clutch housing, clutch plate, clutch centre, clutch hub, pressure plate, इतना सब कुछ अगर डाल देते हैं, साथ में GPD पेनियन, ये छः आइटम होता है क्लच के साइड में, अगर इसे डाल देते हैं तो गाड़ी की पिकअप काफ़ी ज़्यादा मिलेगी और इंजन की जो साउंड है बहुत ही धीमी हो जाएगी, मक्खन मलाई जैसे हो जाएगी, सच में कह रहा हूँ। इसके साथ ही गाइज और क्या बताना है, Engine oil packing kit, lathe work, ये सब चीज़ें गाइज इंजन के अंदर काम होता है। इंजन के अंदर अगर इतना काम हुआ है आपके बाइक के इंजन के अंदर, तो मेरे हिसाब से अगर खर्च की बात किया जाए, <laughs> मेरा मजदूरी भी लेकर, तो मेरा जहाँ तक ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर बता दूँ, मैकेनिक अगर ज़्यादा भी अगर जोड़ ले तो आ, मेरे हिसाब से ग्यारह बारह हज़ार के करीब जो है आ जाएगा। अगर यहाँ पे क्रैंक को बदलवाते हैं तो हो सकता है कि पंद्रह हज़ार के आसपास आ जाएगा, या फिर इसके अंदर जो क्लच हाउसिंग है पूरा बदल देते हैं, कटोरा पूरा असेंबल बदलते हैं तो इससे जो है खर्च बढ़ जाता है।
इसे
पूरा असेंबल नहीं बदलते हैं क्रैंक को या फिर हाउसिंग को, उसको रिपेयर कराते हैं, अंदर का जो कुछ पुर्जा है उसे बदलवाते हैं, तो मेरे हिसाब से जो है दस हज़ार के आसपास में इंजन जो है आप आराम से बनवा सकते हैं, या फिर बारह हज़ार के आसपास में। ज़्यादा से ज़्यादा अगर माना जाए, देखा जाए, बहुत कुछ अगर बदल दिया इंजन के अंदर का तो पंद्रह हज़ार, इससे ज़्यादा खर्च नहीं होता है। तो गाइज़ अगर आप मेरे ही पास काम कराना चाहते हैं या फिर या फिर किसी और मैकेनिक के पास काम करा जा कराना चाहते हैं, तो सबसे पहले जो बाइक को लाना होगा, दिखाना होगा, इंजन की साउंड जो हम लोग सुनते हैं वो कैसा है। ये बहुत कुछ ऐसा है कि इंजन जब तक खोलते नहीं, उसके पार्ट्स पुर्जे को देखते नहीं हैं नज़र से, तो हम पता ही नहीं लगा पाते हैं कि वो पार्ट्स पुर्जे ख़राब है या नहीं है। तो काम जब भी करवाएं तो इंजन खुलवा के पहले चेक करवाएं कि क्या-क्या ख़राब है, आप क्या-क्या लगेगी, तो मिस्त्री साहब आप बता दीजिए। चाहे हम रहें या फिर कोई मैकेनिक और रहें, सभी के लिए ये video मैंने इसलिए बनाया कि कस्टमर रिलेटेड, कि कस्टमर को भी समझ में आ जाए कि इंजन के अंदर काम होता है और किस तरीके से काम कराना है। ये सभी चीज़ें जो है मैंने video के माध्यम से गाइस बताना चाहा। तो इंजन की आवाज़ अगर बेहतर बनाना चाहते हैं, खूब अच्छा बनाना चाहते हैं, इंजन के साउंड बिल्कुल न्यू जैसा चाहते हैं, तो ये सभी पार्ट्स आपको बदलना होगा। और आप चाहते हैं कि इंजन की आवाज़ बेहतर है, पहले से ही सिर्फ धुआं बंद करना है, तो हेड और सिलेंडर खुलवाना है, सिलेंडर किट डलवा दीजिए या फिर पिस्टन रिंग नया डाल के सिलेंडर को बोर करा दीजिए। और इंजन के अंदर हेड वाला जो पार्ट बल्ब होता है, गाइड होता है, वालसिल होता है, तो ये सब चीज़ जो है अगर आप बदलवा देते हैं तो इंजन की जो वाइट स्मोक की समस्या है वो दूर हो जाएगी।
चार्ज जो हमने बताया ये हाई कॉस्ट वाला, जो कि इंजन अगर खूब बेहतर से बेहतर अगर बनाना चाहते हैं तो वैसे तो सात हज़ार से लेकर आठ हज़ार में फुल इंजन फिटिंग हो जाता है। आ, इतना काम अगर करते हैं जिस तरीके से मैंने बताया है तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है ग्यारह बारह हज़ार रुपया या फिर पंद्रह हज़ार तक भी जो है पहुंच सकता है। तो ये मैकेनिक के ऊपर डिपेंड करता है, वो आपके बाइक का इंजन खोलेगा और क्या-क्या पुर्जा खराब है और आप भी किस तरीके से काम कराना चाहते हैं, इस हिसाब से हम लोग खर्च बताते हैं। वैसे ज़्यादातर अगर रनिंग की बात किया जाए, जिस तरीके से जनरल काम बराबर होता है, सात हज़ार से लेकर आठ हज़ार तक में गाइस अक्सर जो है काम होता ही रहता है। कभी-कभी ऐसे कस्टमर्स आते हैं जो कि बारह हज़ार या फिर पंद्रह हज़ार के आसपास में खर्च करवाते हैं, जो कि बेहतर से बेहतर वो इंजन बनवाते हैं। मगर अगर आप मेरे पास आते हैं तो सात हज़ार या फिर आठ हज़ार के आसपास ही खर्च पड़ेगी या फिर इससे कम भी हो सकता है। आ, इंजन का जो काम है गाइस पच्चीस सौ ही से शुरू हो जाता है। हाफ इंजन से जो काम होता है पच्चीस सौ से लेकर पैंतीस सौ, पैंतालीस सौ, पचपन सौ, पैंसठ सौ, पचहत्तर सौ सभी तरह का काम हो, जैसे पुर्जा बदलता जाता है उसी तरीके से जो है खर्च भी बढ़ता है। तो आप ये कन्फ्यूजन में ना रहे कि Qasim auto भाई ने जो है मतलब ज़्यादा चार्ज बता रहा है इंजन बनाने का, तो इतना चार्ज ज़रूरी नहीं कि लगेगा आपके बाइक में, हो सकता है कि पचपन सौ पैंतालीस सौ में ही आपके बाइक का काम हो जाए।
मैंने बहुत इजी तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से मैंने इस 12 मिनट में आपको बता दिया कि इंजन किस तरीके से आपको बनवाना चाहिए, कितना खर्च पड़ जाता है, ये भी हमने जो है करीब करीब बता दिया गाइस। हम, हमने इसलिए बताना चाहा कि कस्टमर जो है काफ़ी ज़्यादा मुझे कॉल्स भी करते हैं वाइट स्मोक के ऊपर या फिर इंजन के साउंड के ऊपर, इसलिए सोचा कि मैं आज ये video बना दूं ताकि इससे जो है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल मिल सके। I hope ये video काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। video को एक बार लाइक कर दें और फेसबुक पेज या फिर फेसबुक आईडी पर शेयर कर दें ताकि दूसरों को भी इसके बारे में कुछ जानकारी हो सके, या फिर व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में भी शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बाइक मोटरसाइकिल तो हर किसी के पास होता है और कभी ना कभी जो है ख़राब होता ही रहता है। और भी किसी तरीके की video चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं, मैं उसके ऊपर video ज़रूर बना दूंगा।